अभी डेल के लिए आ रहा हूँ मैं, देखो bios editing क्लास डाटा, यहाँ पर ये डेल की फाइलें हैं। कहाँ पर? ये डेल बायोस, काफ़ी सारे फाइलें पड़ी हुई है। हम डायरेक्ट क्या करते हैं, जैसे ये दे रखा है, एक सिक्सटीन एम बी का ही फाइल है, Dell seven three nine zero two in one service tag दे रखा है। कॉपी कर लेता हूँ इसको मैं, कॉपी करके मैं इसको कहाँ रख लेता हूँ, इसको मैं रख लेता हूँ, एक सेकेंड, इसको मैं यहीं पे प्रैक्टिस है ना, ये हमने पेस्ट कर दिया। मतलब इतनी सारी फाइलें आपकी हो चुकी हैं, इतने सबकी हमने bios editing देख ली है, है ना। बाकी ये एक दो फाइल बाकी है, इसको भी आगे देखेंगे। तो ये डेल का आ गया, सर्विस टैग यहाँ पर मेंशन है, सर्विस टैग आपको यहाँ पर मेंशन कर दिया है। तो सिंपली यही करोगे आप, सर्विस टैग को ले लो। सर्विस टैग और कहाँ से मिल सकता है आपको?
अंदर हेक्स में जाके
हाँ,
लैपटॉप के पीछे से
लैपटॉप के बैक से
लैपटॉप की बॉडी के पीछे भी लिखा रहता है सर्विस टैग, है ना, वहाँ से भी सर्विस टैग ले सकते हो।
हाँ।
मतलब कस्टमर का काम है आपको सर्विस टैग देना, <coughs> है ना। उसको नहीं पता तो बैक साइड में जा करके उसका फोटो मंगवा लो, या फिर इसके अंदर भी, अगर मैं इसके अंदर भी जाऊं तो यहाँ से भी सर्विस टैग मेरे को मिल सकता है। जैसे इससे पहले मैंने कमांड आपको बताया था, कौन सा कमांड था, टैग, है ना।
जी।
टैग के अलावा भी कमांड होते हैं, आगे बात करेंगे। फिलहाल मुझे सर्विस टैग यहाँ पर मेंशन है, मैं इसको नोट कर लेता हूँ सर्विस टैग को। ये मैंने नोट कर लिया, ये सर्विस टैग मैंने यहाँ पर नोट कर लिया, कॉपी, और कॉपी करके मैं जाऊँगा डेल की साइट पे। डेल की साइट यहाँ पर ये रही, सपोर्ट ड्राइवर डाउनलोड, पेस्ट कर दो यहाँ पे, सर्च कर लो, क्लोज करो इसे, ऑप्शन आ गया। डाउनलोड टाइप में आप जाओगे कहाँ पे, सिस्टम बायोस।
सिस्टम बाय
अब सिस्टम बायोस में जब गए तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दे रहा है, seven five nine zero, seven three nine zero, मतलब दो ऑप्शन है, सेवन फाइव नाइन जीरो का चाहिए कि सेवन थ्री नाइन जीरो का चाहिए। मेरा क्या है ये, मेरा ये सेवन थ्री नाइन जीरो है।
Seven three nine zero.
अब ये यहाँ से भी पता चल सकता है, या फिर मैं इसके अंदर भी जाऊंगा तो seven three nine zero, seven three nine zero तीन वन आ रहा है, देखो seven three nine zero, Inspiron seven three nine zero. तो मुझे कहाँ जाना है, सेवन थ्री नाइन जीरो के अंदर जाना है, पता चल गया मेरे को, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर आऊँगा सेवन थ्री नाइन जीरो के पास, ये वाला है मेरा सेवन थ्री नाइन जीरो। अच्छा, अपडेट कब का है, दो हज़ार बाईस का।
दो हज़ार बाईस।
मेरा ये बायोस कब का है, ये मेरा बायोस कब का है, तो पता कैसे चल जाएगा, एनालाइजर में पता चल जाएगा।
एम एनालाइजर से।
पता करते हैं, एंटर। क्या बता रहा है, वर्जन 12 है, इनिशलाइज है,
दो हज़ार उन्नीस।
डेट कब का, 2019 का है ना। मतलब मोटा मोटा आप क्या बोल सकते हो, C N P C M P, C N P C M P, मतलब ये मोटा मोटा आपका कौन सा जनरेशन हो गया, C N P C M P Comet Lake है ना, कॉमेट लेक बोल सकते हो।
कमेंट
C N P C M P आ रहा है तो कॉमेट लेक हो सकता है ये। तो हमारा जो ये है 2019 का है, तो मैं भी यहाँ पर 2019 पे जाके ले सकता हूँ, वर्जन वगैरह के चक्कर में नहीं भी पड़ूँगा तो मेरा काम हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ओल्डर वर्जन में जा करके देखो यहाँ पर दे रखा है जो रिकमेंडेड है 2019 से स्टार्ट हुआ है, है ना। तो लोअर वर्जन चाहिए तो लोअर वर्जन आप इस तरह करके ले सकते हो। मान लीजिए रिकमेंडेड बता रहे 2019 ये मैंने ले लिया और फिर इसको डाउनलोड कर लिया। ये डाउनलोड करके मैं इसको रख दे रहा हूँ डेस्कटॉप, आप प्रैक्टिस यहीं पर डाल दे रहा हूँ, सेव कर दिया, ये मेरा आ गया। अब ये जो आया तो देखो एचपी तो राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट हो जा रहा था ना, डेल में बहुत कम चांसेस है कि वो राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट होगा या फिर डबल क्लिक करने से प्ले करेगा, समझ गए ना।
जी सर। जी।
डेल के लिए अलग से आपको एक्सट्रैक्टर की जरूरत पड़ती है। देखो मैं इसको लेके जा रहा हूँ 7390, ये रन नहीं किया, ये रन नहीं किया।
नहीं।
तो इस बात का ध्यान रखना है कि डेल की जो भी फाइलें आएँगी ना उसके लिए आपको अलग एक्सट्रैक्टर की जरूरत है। कायदे से देखा जाए तो एचपी में क्या था, मो-, मोटा मोटी दो ऑप्शन लेके चल रहे थे एक्सट्रैक्ट करने के लिए, या तो राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट हो जा रहा था या फिर एमआई का यूज कर रहे थे आप। लेकिन डेल में क्या है ना, चार पाँच मेथड अलग अलग बायोस में चार पाँच मेथड यूज करना पड़ता है तब जा करके होता है ये, समझ गए ना। तो ये जनरली होगा नहीं। अब यहाँ पर भी मैं इसका यूज अगर करूंगा है ना, ऑटोमेटिक प्रोसेस का एक्सट्रैक्ट पे गया
डेल पे।
और डेल का तो दे ही रखा है, यहाँ पर सीधा इसको मैंने यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप किया और एक्सट्रैक्ट डेल पीएफएस। अब देखता हूँ हुआ कि नहीं हुआ, प्रोसेस तो हुआ है, वर्किंग हो रही है, एक्सट्रैक्टेड हो गया यहाँ पर 7390।
हाँ।
फर्मवेयर बता रहा है, यूटिलिटीज बता रहा है, फर्मवेयर में जाता हूँ, मिल गया मेरे को। अब यहाँ पर क्या एक्सट्रैक्ट हुआ देखो, समझो चीजों को। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये आपका बायोस रीजन एक्सट्रैक्ट हो गया। बायोस रीजन के नीचे आपका ये क्या है, इंटेल मैनेजमेंट इंजन, मतलब एमई रीजन, जो रेपोजिटरी होती है ना वो भी आपको मिल गई इसको एक्सट्रैक्ट करने से।
जी। मिल गया।
एम्बेडेड कंट्रोलर इसी रीजन में मिल जा रहा है, मतलब जितने अलग-अलग रीजन्स होता है ये डेल क्या कर दे रहा है आपको दे दे रहा है। यूटिलिटी के अंदर क्या आया है, पॉलिसी पेलोड, रिसोर्सेज पेलोड, हमारे मतलब का नहीं है ये। तो हमारे मतलब का क्या है फर्मवेयर के अंदर ये system BIOS with BIOS guard. और अगर आपने क्लीन एमई करना हो तो आप ये भी ले सकते हो, ये आपका रेपोसिटरी हो गया, समझ गए ना, ये आपका रेपोसिटरी हो गया। वर्जन क्या है तो वर्जन देखना है तो वर्जन 12 तो है ही, उसके आगे माइनर क्या होगा वो क्या होगा तो वो आपको एनालाइजर बता देगा, ठीक है ना। तो मेरे मतलब की चीज क्या है ये, इसको मैंने यहाँ से क्या कर लिया, कट कर लिया। कट करके यहाँ पे रख लेता हूँ और एक काम करते हैं, एक फोल्डर बना लेते हैं, फोल्डर के अंदर सारा काम करेंगे। तो मैंने पहला फोल्डर बना लेना है, डेल का है ये, Dell seven three nine zero two in one, correct, two in one. ये फोल्डर बना के ये सारी चीज़ें इसके अंदर डाल दे रहा हूँ मैं। एक ये, एक ये, यहाँ ओपन है इसलिए नहीं हुआ, और एक ये भी डाल दिया। चलिए, तो ये आपका आ गया। तो अब देखने वाली बात, मेरा जो बैकअप था वो कितने एमबी का है, सिक्सटीन एमबी का है। जो मुझे मिला कंपनी से क्या मिला, बायोस रीजन मिला, कितने का, ट्वेल्व एमबी का।
बारह।
तो अब यहाँ पर आपको माइंड लगाना पड़ेगा, माइंड क्या पहले सोचना पड़ेगा, है ना। आप ये सोच सकते हो कि पूरा तो नहीं मिला, पक्की बात है केवल बायोस रीजन मिला। अब जो बायोस रीजन मिला है, जो इसका साइज है वो एज इट इज जो आपका बैकअप के अंदर का बायोस रीजन है वही साइज का है या फिर डिफरेंट है। तो उसको पता लगाने के लिए आप कहाँ जाओगे,
टूल।
यूफाई टूल में जाओगे। चलो यूफाई टूल मेरे पास यहीं पर है, ये मैंने लिया, यूफाई रिप्लेसर में मैंने डाल दिया इसको, किसको, बैकअप को मिला मेरे को। पता किया मैंने क्या, बायोस रीजन का साइज, साइज इसका देखो और जो मुझे मिला है जरा उसका साइज देखो, दोनों सेम सेम है क्या, साइज सेम है, one two five eight two nine one two same है ना। जब सेम है तो काम कितना आसान है, बस राइट क्लिक करना है यहाँ पे और रिप्लेस एज इज, किससे, ये रहा सिस्टम बायोस से, ओपन कर दो और फाइल सेव इमेज फाइल, ये आपका बन गया न्यू बायोस, है ना।
जी। रिप्लेस। ऊपर। सेव। डॉट
लेकिन क्या है, क्लीन एमई नहीं है, without clean ME dot bin, और क्लीन एमई अगर करना है आपको तो प्रोसेस आपको क्लीन एमई का पता है, है ना। देखो कहीं कोई एरर नहीं, तभी ये ओपन रिकंस्ट्रक्टेड फाइल आ गया लिखा हुआ, ये आपका काम हो गया, ये बन के आ गया new BIOS without clean ME one six three eight four K B का, है ना। बाकी क्लीन एमई करना है आपको तो आगे आप क्लीन एमई कर सकते हो इसको, है ना। आपको रेपोसिटरी चाहिए तो आप अपने मर्जी से इसको सर्च भी कर सकते हो, नहीं तो डेल ने तो ऑलरेडी दे दिया आपको, उसको भी लेकर के आप कर सकते हो, समझ गए ना। तो डेल में आपको एक तो इस तरह का आता। अब ये जो प्रोसेस है डेल का, अभी जो मैंने बताया, ये मान के चल लो कि ये प्रोसेस आपका कहाँ तक काम करेगा, ये प्रोसेस काम करेगा आपका सिक्स जनरेशन से स्टार्ट होगा, ज़्यादा बात आगे की नहीं करेंगे, ट्वेल्व जनरेशन तक सेम प्रोसेस रहेगा, समझ गए ना। ट्वेल्व जनरेशन तक सेम प्रोसेस रहेगा, है ना। कोई इजी कोई टफ आएगा, लेकिन सबका प्रोसेस सेम रहेगा, है ना। कहीं ना कहीं कंफ्यूजन आएगी, कंफ्यूजन कहाँ आ जाती है, बस एक जगह कंफ्यूजन आती है। कई बार क्या हो जाता है कि जैसे हमारा अभी एक्सट्रैक्ट हुआ ना, ये हमारा एक्सट्रैक्ट जो हुआ था, अब यहाँ पर जब हम एक्सट्रैक्शन पे गए, ये हमारा जो एक्सट्रैक्ट हुआ फर्मवेयर, <coughs> तो यहाँ पर क्या है, एक ही BIOS region, BIOS region extract हुआ है, एक आपको एमई रीजन एक्सट्रैक्ट हुआ है। कई बार क्या होगा, यहाँ पर दो दो हो जाएंगे, तीन तीन हो जाएंगे, तो उसमें आपको आइडिया किसका लगाना होता है, चिपसेट का, है ना। जैसे एचपी में आपने देखा तीन तीन बीआईडी आ रहे थे ना, तो फर्क क्या था बीआईडी में, चिपसेट का ही तो फर्क था ना, है ना, चिपसेट का फर्क था, वर्जन का फर्क था। तो यहाँ पर भी वही चीज हो जाती है, जो आपका अपना चिपसेट है उसको लेकर के चलना है, जो रॉन्ग चिपसेट है उसको आपको डिलीट करना है। तो जितना भी हम डेल का लेंगे सब में आपका यही फॉर्मूला होगा। एक और दिखाता हूं मैं आपको,
सर चिपसेट का आइडिया कैसे आएगा इसमें? क्योंकि चिपसेट
एम एनालाइजर से आएगा
एनी एनालाइजर देख लिया ना, एनालाइजर ने आपको चिपसेट बता दिया।
उसमें अभी टीएमआई डाटा तो डालना नहीं।
अब जैसे कि सपोज मान लीजिए latest generation, ये डेल का मैं एक और जाता हूँ, जैसे ये ट्वेल्व जनरेशन का है, twelve M B, thirty two M B है ना, इसका मेरे पास वो नहीं है, सर्विस टैग नहीं है, मैं ऐसा वाला लेता हूँ जिसका सर्विस टैग दिया हो। रुको, काफ़ी सारे मेरे पास, जैसे कि है L A J zero eight one P, copy कर लिया इसको, इसको काम करके देखते हैं। यहाँ पर हम ऑप प्रैक्टिस में गए, इसको भी यहाँ पर हमने सेव कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ।
अब इसकी ज़रूरत नहीं मुझे। सर्विस टैग यहाँ पर मेंशन है, सर्विस टैग यहाँ पर मेंशन है। जब इसके अंदर गया तो मेरे को क्या देखने को मिल रहा है, पहले देखो और समझो। दो बायस क्या आ रहा है, दो बायस आ रहा है, एक एट एम बी का और एक सिक्सटीन एम बी का।
दो बार सोलह
अगर मैं इसका वो देख लूँ, L A J zero, L A J zero eight one P का मेरे पास अगर वो पड़ा हुआ है, इमेज पड़ा हुआ है, देखो इसका इमेज पे भी दिखाता हूँ आपको। ये ए, ये वाला बोर्ड है, ये आपका बोर्ड है। बायोस कहाँ है इसका, देखो दो बायोस है यहाँ पर, एक्सएमसी के बायोस है, एक्सएमसी बायोस है। ये 64 से एट एम बी का आइडिया लग रहा है, और ये शायद 128 लिखा हुआ है तो 16 एम बी का, मतलब दोनों मिला के आपका एक बायोस हो जाएगा।
ट्वेंटी एट ही है।
चिपसेट कौन सा है ये, तो चिपसेट तो इससे भी देख सकते हो, S R S R G zero S, इससे भी कंफर्म कर सकते हो।
S R G
बाद बाकी बायोस जो है, बायोस से भी आपका कंफर्म हो जाएगा चिपसेट। तो अभी मान लीजिए मुझे बनाना है, तो बनाना है तो मेरे पास चलो ये सर्विस टैग है, ये एच जेड टू भी मेरे पास सर्विस टैग है, मैं सर्विस टैग ले लेता हूँ पहले कॉपी, और डेल की साइट पे जाऊँगा, यहीं से ड्राइवर एंड डाउनलोड, ये सर्विस टैग मैंने यहाँ पर पेस्ट किया और सर्च किया। कौन सा मॉडल, बोस्टरो 3501
पैंतीस।
है ना, वही करेंगे। चेक अपडेट्स, कैंसिल करो, सिस्टम बायोस, अब ये आ गया आपका 3501 सबके लिए है। अपडेट्स है 2023 का, ओल्ड लेना, ओल्डर वर्जन है ना। जैसे कि मान लीजिए मैं ये ले ले रहा हूँ 1.71, ये वाला ले लिया, ठीक है ना, 2021। बाद बाकी आप डेट का आइडिया ले लोगे एनालाइजर से। मैंने फिलहाल इसको ले लिया और कैसे एक्सट्रैक्ट हो रहा है, कैसे क्या हो रहा है वो देख रहे हैं। इसको मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया, कहाँ पे डाला, एल ए जे जीरो, और ये सेव कर दिया।
ये आ गया मेरा फाइल। तो ये फाइल भी देखो, मैंने पहले बोला डेल में आपका वो राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट वगैरह करने का ऑप्शन नहीं आएगा, डबल क्लिक करके एक्सट्रैक्ट वगैरह का ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ पर आपको टूल का यूज करना ही पड़ेगा, समझ गए ना। देख रहे हो ये ओपन होगा नहीं, तो मैं अभी यहाँ पर टूल का यूज करूँगा। अभी मैं आपको टूल का यूज बता रहा हूँ, बाकी आपके मतलब का काम कैसे होगा वो आगे बताऊंगा। वही ले लिया, पाथ ले लिया, एक्सट्रैक्ट डेल, डेल का है, डेल लिखा आ रहा है तो जाहिर सी बात है सबसे पहले इसी को ट्राई करोगे, है ना। यहाँ पे जब आप आओगे ऑप्शन में डेल में आओगे तो एक्सट्रैक्ट डेल पीएफएस, तो इसी को हम लेंगे। तो क्लिक किया हमने, अब देखते हैं प्रोसेस हुआ, हो रहा है प्रोसेस, प्रोसेस हो गया। ये आ गया आपके पास थ्री फाइव जीरो वन वोस्त्रो करके। इसके अंदर फिर वही बात फर्मवेयर, फर्मवेयर में आप देखो यहाँ पर समझना, ये दो ऑप्शन है यहाँ पर, एक है बुल्स आई टीजीएल, एक है बुल्स आई आईसीएल। टीजीएल में गया तो इसके अंदर भी वही सिस्टम बायोस दे रखा है, और बैक कर रहा हूं मैं आईसीएल में जा रहा हूं, इसके अंदर भी आपको आ रहा है। तो अब यहां पर आपको चूज करना पड़ेगा ना, आपका टीजीएल है कि आई आईसीएल है, तो वो कैसे चूज करोगे? तो जो आपका बैकअप था, ये आपका बैकअप था ना, बैकअप को लेकर के एक बार <coughs> अब इसमें किसमें किसमें किधर गया वो बैकअप मेरा, बैकअप को ही देखना है ना आपको। ये रहा बैकअप, ये है मेरा बैकअप एट एम बी और सिक्सटीन एम बी। तो मैं इसको किस में देखूं, रुको एक सेकेंड, एट एम बी को मैं ट्राई करके देखता हूँ। क्या है मेरा चिपसेट,
I C P
आईसीपी है ना, मतलब है आपका एम रीजन इसमें, इसके अंदर क्या है, केवल और केवल बायोस रीजन, तो ये आपको बताएगा कि भैया यूज नहीं हो सकता ये,
यूज नहीं होगा ये।
देखो तो ठीक है ना। तो कुल मिला के हमें पता चल गया हमारा चिपसेट क्या है, आइस लेक वाला चिपसेट है, तो हम क्या लेंगे इसमें से,
I C I
I S I C L.
आइस लेक। तो बस इस पे थोड़ा सा ध्यान रखना आपको, आपने लेना क्या फर्मवेयर में जाके आइस लेक ले लेना है।
आई सी एल।
अब इसके अंदर जाओगे किधर, फर्मवेयर यूटिलिटीज से हमें मतलब नहीं फिलहाल, है ना, हमने जाना है इसके फर्मवेयर में जाना है।
जी।
फर्मवेयर में ये रहा मेरे पास ये,
सोलह एम बी।
मतलब इस तरह से इसने छांट के अलग अलग कर रखा है।
जी सर।
इसकी जगह मैं दूसरा टूल यूज करूंगा ना, अगर मैं इसकी जगह दूसरा टूल यूज करूंगा तो इस तरह का ऑप्शन ना मिले आपको, टीजीएल अलग आईसीएल हो सकता है सारा का सारा एक ही में आ जाए तो वहां पे हो जाती है कंफ्यूजन।
एक ही में ही आ जाए।
तो मेरा आईसीएल है, आईसीएल का मतलब बोले तो टेन जनरेशन और टीजीपी मतलब इलेवन जनरेशन, तो मेरा ये हो गया। अब इसमें करने क्या है, कुछ नहीं करना। देखो क्या आ रहा है,
सोलह M B
one six three eight four के भी आ गया ना, आपको करने की कुछ जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा
copy paste getting
E M आई इंजेक्ट करना पड़ेगा बस इसे।
आपको बनाने की जरूरत ही नहीं है। देखो ये बनाने की जरूरत ही नहीं है, आपका सिक्सटीन एम बी आ गया। बाकी इसके अंदर एट एम बी के अंदर तो एम ई रीजन है ना, अगर एम ई रीजन क्लीन करना है तो फिर दोनों को मर्ज करके क्लीन कर लो, प्रोसेस आपका वही का वही रहेगा।
सर देखना इसमें एम ये बताता है कि भाई ये वो नहीं है, मतलब इसमें मर्ज करना पड़ेगा इस इनको।
हाँ तो, तो बताएगा ही वो, आप जैसे जब भी डबल क्लिक करके ऐसे देख लो, जब एम ई रीजन स्टार्ट होता तो ऊपर आता था ना sixteen dot Z F D region का पार्ट, वो है ही नहीं, और नीचे जाओगे तो ये पी ए लिखा रहा है, दैट मीन्स बायस रीजन है ना।
F D region, F D region आएगा, एफ डी रीजन नहीं बाईस रीजन।
तो ये कहीं से भी आप देख सकते हो, है ना। आप अगर इसके अंदर भी जाओगे इसको कहीं भी ओपन कर सकते हो। मान लीजिए सिक्सटीन एम बी मैंने यहाँ पर व्यूअर में ओपन करने की कोशिश की, देखो क्या एरर आ रहा है, क्या बता रहा है, केवल यूएफआई इमेज बता रहा है, मतलब इंटेल का तो बता नहीं रहा है ना, समझ गए ना, केवल और केवल यूएफआई इमेज बता रहा है।
हम्म, ये तो।
तो सिंपल यही है, एक्सट्रैक्शन का जो मेथड है आपका यही है।